हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि TRENDING MARKET में हम कब ENTRY करें। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही होता है कि जब मार्केट आपका एक पार्टिकुलर ट्रेंड में रहता है तो लोग सही टाइम पे मार्केट में ENTRY नहीं करते हैं, और अगर आप थोड़े टाइम बाद ENTRY करते हो मार्केट में तो दो चीज़ होगा कि आप बहुत ज़्यादा अपसाइड या डाउनसाइड मूव को मिस कर देते हो, और अगर आप लेट ENTRY लेते हो तो रिस्क रिवॉर्ड भी आपके फेवर में नहीं रहता है। एज ए रिजल्ट आप मार्केट में ENTRY नहीं कर पाते हो, और ENTRY होता भी है तो गलत ENTRY होता है, जहां पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलना चाहिए TRENDING MARKET से, वहां पे आप नुकसान कर बैठते हो। एज ए रिजल्ट यहाँ पे हम प्रॉफिट नहीं बना सकते जितना हमें प्रॉफिट बनाना चाहिए। तो ये चीज़ हम सीखने वाले हैं, और आगे से जब भी आपको TRENDING MARKET दिखे तो ये वीडियो देखने के बाद आप वहां से प्रॉफिट बनाने की कोशिश कीजिए, और काफ़ी हद तक आप प्रॉफिट बना भी सकते हैं, बस थोड़े बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो चलिए देखते हैं और सीखते हैं कि हमें TRENDING MARKET में कब ENTRY करना है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका आईसीआईसीआई बैंक का डेली चार्ट है। यहाँ पे सबसे पहले हम टाइम फ्रेम के ऊपर बात करना चाहेंगे। यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं। आप यहाँ पे 1 डे, 1 our, 15 minute और आप 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी टाइम फ्रेम आपको सही लगता है, जिसमें भी आप ट्रेड करते हैं, उसमें इस स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करके आप TRENDING MARKET को आइडेंटिफाई करके वहां पे सही टाइम पे ENTRY ले सकते हैं। बस कुछ कंडीशंस जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो कंडीशंस आपको हर एक टाइम फ्रेम में फॉलो करना है, बाकी इसका इस्तेमाल किसी भी टाइम फ्रेम में किया जा सकता है। तो सबसे पहले कंडीशंस क्या क्या, उससे पहले एक चीज़ बता देना चाहूँगा। यहाँ पे आपको व्हाइट कलर का लाइन दिख रहा होगा, यहाँ पे हमने एक मूविंग एवरेज का लाइन लिया जो कि आपका है 20 एस एम ए, यानी 20 डेज का सिंपल मूविंग एवरेज है। बस एक यही इंडिकेटर का हमने यूज़ किया है। अब इस इंडिकेटर का यूज़ क्यों किया है, इस इंडिकेटर की मदद से हम क्या कर सकते हैं, हम पता कर सकते हैं 20 एस एम ए के जरिए कि मार्केट का ट्रेंड क्या है। तो सबसे पहला काम क्या होगा कि हमें मार्केट में ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना होगा। ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में 20 एस एम ए हमें हेल्प करेगा। प्राइस इसके ऊपर है तो यहाँ पे क्या होगा, अप ट्रेंड है। अगर प्राइस इसके नीचे है, ये हमें क्या बताएगा कि हमें काफ़ी हद तक बताएगा कि डाउन ट्रेंड है। लेकिन सिर्फ हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं करेंगे। इसका ये मतलब नहीं है कि भाई 20 डे एस एम ए के नीचे रहेगा तो आप सेल कर दो, ऊपर रहेगा तो बाई कर लो। इसमें कोई लॉजिक वाली बात नहीं है, ऐसा काम कोई भी कर सकते हैं। लेकिन हम इससे अलग करना है क्योंकि इसके बेसिस पे प्रॉफिट नहीं बनाया जा सकता है। फिर प्रॉफिट कैसे बनाया जा सकता है, उसके लिए हमें दूसरे पॉइंट के ऊपर आना पड़ेगा। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पे हमें क्या ध्यान देना, इसके बाद हमें क्या फाइंड करना, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या फिर रेसिस्टेंस हमें यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। तीसरा पॉइंट यहाँ पे क्या है, तीसरा पॉइंट हमें यहाँ पे फाइंड करना है, तो 20 SMA जो है ये भी आपका क्या काम करेगा, ये भी आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद जो भी आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनेगा वहां पे हमें क्या दिखना चाहिए, रिटेस्ट दिखना चाहिए, यानी सिंगल ब्रेकआउट पे हम नहीं जाएंगे। अगर उसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो हम पहली बार ब्रेक करने पे ही ENTRY नहीं लेंगे, दोबारा जब उसको रिटेस्ट करेगा और जो कंडीशंस है, अगर सपोर्ट लेवल है तो सपोर्ट को रिस्पेक्ट करना चाहिए, रेजिस्टेंस लेवल है तो रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करना चाहिए, तभी यहाँ पे हम ENTRY लेंगे, अदरवाइज हम ENTRY नहीं लेंगे। तो ये जो चार कंडीशंस है, ये चार कंडीशन सेटिस्फाई करेगा तब हम यहाँ पे ट्रेंड को आइडेंटिफाई करते हुए उस ट्रेंड पे सवारी करेंगे, यानी उस ट्रेंड पे हम ट्रेड करेंगे और वहां से हम प्रॉफिट बनाएंगे। कैसे, चलिए वो समझते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या है कि प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गया है और यहाँ पे हमें कोई क्रूशियल सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं दिख रहा है, तो 20 SMA हमारे लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस बनेगा, इसको रिटेस्ट चाहिए, लेकिन ऐसा कहीं पे हमें रिटेस्ट होता हुआ नहीं दिख रहा है। अल्टीमेटली यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका इसके ऊपर निकल गया। अब इसके ऊपर निकला है तो ये हमारे लिए क्या बन जाएगा, ये हमारे लिए अप ट्रेंड बनता हुआ दिख जाएगा। अब इसके बाद क्या चाहिए, इसके बाद हमें एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो लेवल है ये हमारे लिए एक क्या काम करेगा, एक रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। और जैसे ये 20 SMA को ब्रेक करके ऊपर निकला, ये आपका 20 SMA, तो 20 SMA भी आपका रेजिस्टेंस के रूप में ही काम करता हुआ दिखेगा और ये रेजिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट करना चाहिए। अब देखिए क्या हुआ, प्राइस ऊपर गया है और यहाँ पे इसको ब्रेक करके अपसाइड की तरफ निकल गया है। अब जैसे इसको ब्रेक करके अपसाइड की तरफ निकला है, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, यहीं पे ENTRY कर बैठते हैं, लेकिन यहाँ पे हम ENTRY नहीं करेंगे। मैंने आपको एक और पॉइंट बताया था, वो पॉइंट क्या था, रिटेस्ट, यानी जो भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल बना है उसको रिटेस्ट करना जरूरी है, दोबारा उस पर आना जरूरी है और उसको रिस्पेक्ट भी करना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए वापस से दोबारा आया और इसको सपोर्ट के रूप में ट्वीट किया है, यानी ये हमारे लिए क्या बन गया, जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर गया, ये रेजिस्टेंस था, ये हमारे लिए कहाँ पे कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया, यानी अब ये इसके लिए सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है 20 SMA को, जैसे ब्रेक करके ऊपर निकला यहाँ पे हमारा क्या शुरू हो गया, अप ट्रेंड शुरू हो गया, क्योंकि प्राइस 20 SMA के ऊपर है। अब जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, 20 SMA हमारे लिए क्या काम करेगा, ये हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। उसके बाद हमारे लिए ये जो लेवल है ये अभी हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है और हम जो ENTRY लेंगे इसके ब्रेक होने के बाद ही ENTRY लेंगे। अब देखिए प्राइस ऊपर गया है और इसको ब्रेक कर दिया है। अब जैसे ये लेवल ब्रेक हुआ, ये आपका रेजिस्टेंस से किस में कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ पे जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, यहीं पे ENTRY ले लेते हैं, लेकिन यहाँ पे हम ENTRY नहीं लेंगे। उसके लिए मैंने आपको क्या बताया था कि रिटेस्ट होना चाहिए। अब ये हमारे लिए सपोर्ट बन गया, अब इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट करेगा तभी तो यहाँ पे हम ENTRY लेंगे। अब इसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका वापस से नीचे आया और सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट किया और यहीं से वापस ऊपर लौट गया है। और इन द मीन टाइम जब यहाँ पे हम ENTRY ले रहे हैं, हमें एक पॉजिटिव पैटर्न भी चाहिए। एक और कंडीशन आप ऐड कर सकते हैं, ENTRY लेते टाइम हमें एक पॉजिटिव पैटर्न चाहिए अगर हम बाई कर रहे हैं तो, वहीं अगर हम सेल कर रहे हैं तो हमें क्या चाहिए, एक निगेटिव पैटर्न चाहिए। लेकिन यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जा रहे हैं तो हमें क्या फाइंड करना होगा, एक पॉजिटिव पैटर्न। तो यहाँ पे देखिए आपका एक क्या फॉर्म हुआ, इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन किया और जैसे ही इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा क्या आएगा, पॉजिटिव पैटर्न हमें देखने को मिल जाएगा, कैंडल में पॉजिटिव स्ट्रेंथ आएगा। तो जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ENTRY ले सकते हैं। और देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस नीचे आया और 20 डे एसएमए को भी टच नहीं किया, मतलब ये भी आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है और इसको भी सपोर्ट के रूप में रिस्पेक्ट कर रहा है प्राइस। तो जो हमने कंडीशंस रखा था सारा कंडीशंस फुलफिल हो रहा है। यहाँ पे हम ENTRY लेंगे, ये जो पॉइंट है हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा और जब प्राइस आपका क्लोजिंग 20 एसएमए के नीचे देगा तभी हम एग्जिट करेंगे, नहीं तो हम कंटिन्यू बने रहेंगे। और यहाँ पे देखिए 20 एसएमए के नीचे क्लोजिंग दिया, यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पे जो हम एग्जिट कर रहे हैं, एग्जिट वाले अगर हम लेवल्स की बात कर लें तो एग्जिट वाला जो लेवल्स बनेगा लगभग 870 या फिर 880 के करीब रख सकते हैं। और हम जो यहाँ पे ENTRY ले रहे हैं वो 870 के आसपास ENTRY ले रहे हैं, यानी लगभग यहाँ पे हमें 110 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। और 110 पॉइंट का प्रॉफिट का मतलब है कि यहाँ पे हम लगभग 12% टू 15% का रिटर्न कमा रहे हैं। और इतना रिटर्न जनरली लोग किससे कमाते हैं, सालाना कमाते हैं, लेकिन आप सिर्फ कुछ महीनों में, यहाँ पे अगर हम बात कर ले तो टू टू थ्री मंथ्स में आप इतना रिटर्न कमा रहे हैं और ये काफ़ी सफिशिएंट अमाउंट ऑफ रिटर्न होता है, चाहे आप ट्रेडिंग करो या फिर इन्वेस्टमेंट करो। तो देख सकते हैं इस तरीके से हम TRENDING MARKET को आइडेंटिफाई करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं या फिर इन सारे इंडिकेटर्स के बारे में और डिटेल से जानना चाहते हैं तो हमने एक इसके लिए स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया है जो कि आप इनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। और वहाँ पे आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोर्स देख सकते हैं। पहला कोर्स आपको STOCK MARKET के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगा फ्रॉम बेसिक टू एडवांस।
और कोर्स में हमारा वीकली लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस भी होगा, जहां पे आपको जो भी कुछ डाउट होगा कोर्सेज में, या फिर जो भी कुछ नया डेवलपमेंट आएगा, या फिर नया एग्जाम्पल के साथ, नया सिचुएशन के साथ हम आपके साथ मिलेंगे। तो कोर्स को आप एक बार जरूर देखिए और पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। वहाँ पे आपको फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगा फ्रॉम बेसिक टू एडवांस। तो रिक्वेस्ट है एक बार आप जरूर जाके देखिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और हम अगले एग्जाम्पल पे देखते हैं। और अगला एग्जाम्पल जो है आपका बजाज फाइनेंस आवरली चार्ट। तो यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि हम डिफरेंट एग्जाम्पल लेंगे डिफरेंट टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं चार्ट को थोड़ा सा यहाँ पे हम एडजस्ट करना चाहेंगे ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए अच्छे से। अब यहाँ पे देखिए एक और काम हुआ है, प्राइस देखिए इसको ब्रेक करके आपका नीचे साइड की तरफ आया है। अब यहाँ पे हमें क्या दिखना चाहिए, इसको ब्रेक किया, क्या हो गया, निगेटिव ट्रेंड यानी डाउन ट्रेंड आ गया। अब प्राइस आपका ऊपर गया है, इसको रिटेस्ट करना चाहिए था लेकिन इसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया। मतलब जैसे इसको ब्रेक करके नीचे आया, ये हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, लेकिन वापस से इसको ब्रेक करके सपोर्ट में कन्वर्ट कर दिया, मतलब इसके फॉर्म को चेंज कर दिया। रिटेस्ट में फॉर्म चेंज नहीं होना चाहिए। वापस से आपका डाउन ट्रेंड आया लेकिन वैसा कुछ दिखा नहीं है। अल्टीमेटली वापस से डाउन ट्रेंड यहाँ पे स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पे हम क्या वेट करेंगे, कोई सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल का इंतजार करेंगे, जो कि हमें इससे पहले ही दिख रहा है, इस कैंडल से पहले ही दिख रहा है, उसके बाद हमें कहीं पे नहीं दिख रहा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा 20 SMA ही क्या बन गया है, प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आया तो ये हमारे लिए रेसिस्टेंस बन गया है। अब यहाँ पे हम ENTRY कहाँ पे लेंगे, ENTRY हम लेंगे रिटेस्ट पे, जो कंडीशंस हमने डाला था वो कंडीशंस फुलफिल होना चाहिए। तो प्राइस आपका ऊपर गया है और यहाँ पे इसको रिटेस्ट किया लेकिन ब्रेक नहीं किया। यहाँ पे देखिए इसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया लेकिन वहाँ पे वो कंडीशंस नहीं हुआ। यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था इसको रिस्पेक्ट किया है, यानी अब यहाँ पे हम ENTRY ले सकते हैं, सारे कंडीशंस को सेटिस्फाई किया। लेकिन ENTRY लेने टाइम एक और कंडीशन था, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ENTRY लेंगे तो हमें क्या चाहिए, एक निगेटिव पैटर्न यहाँ पे हमें चाहिए। तो क्या कोई निगेटिव पैटर्न बना है? अगर आप इसको जूम करके देखें, थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए यहाँ पे क्या पैटर्न बना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका बियरिश इनगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है, यानी यहाँ पे आपका बियरिश इनगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन किया है और ये आपका जबरदस्त निगेटिव पैटर्न है जो कि हमें सेल साइड की तरफ जाने का इंडिकेशंस देता है। तो यहाँ पे हम इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे, प्राइस जैसे इसके नीचे आया यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ ENTRY लेंगे, ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और फिर जब प्राइस आपका क्लोजिंग कहाँ पे देगा, ट्वेंटी एस एम ए के ऊपर देगा, तभी हम एग्जिट करेंगे, उससे पहले एग्जिट नहीं करेंगे। फिर ऑल द वे प्राइस नीचे गया और यहाँ पे हम एग्जिट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं ENTRY हमने जो लिया था इस लेवल के आसपास लिया था और एग्जिट हम यहाँ पे करें, यानी हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है इस डाउन ट्रेंड से। और यहाँ पे आप फ्यूचर ऑप्शंस में भी सेल साइड की तरफ जाके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम मार्केट में ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सिंपल तरीका, जो चार कंडीशंस मैंने बताया था, पहला कंडीशंस क्या था कि 20 एसएमए के जरिए हम ट्रेंड को फाइंड करेंगे। उसके बाद क्या होना चाहिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे। अगर नहीं मिलता है कोई तो 20 एसएमए हमारे लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा और 20 एसएमए हमेशा सपोर्ट रेजिस्टेंस के रूप में काम करना चाहिए। फिर पहली बार जब ब्रेक करेगा तो हम ENTRY नहीं लेंगे, रिटेस्ट करने के बाद हम ENTRY लेंगे और रिटेस्ट करने के बाद क्या होना चाहिए, निगेटिव पैटर्न होना चाहिए। इन सारे पॉइंट को अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप ट्रैप में नहीं फंसेंगे और ट्रेंड को आप आसानी से आइडेंटिफाई करके उससे प्रॉफिट बना सकते हैं। तीसरा एग्जांपल हम ले रहे हैं भारतीय एयरटेल के 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। मैंने बोला था कि इसका इस्तेमाल कहीं पे भी कर सकते हैं, इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हो, पोजिशनल ट्रेडिंग भी कर सकते हो, लेकिन जनरली इंट्राडे ट्रेडिंग अवॉइड करते हैं क्योंकि यहाँ पे हमें ENTRY बहुत कम मिलता है, लेकिन जो भी ENTRY मिलता है सटीक मिलता है। तो अगर आप वेट करके ENTRY लेना चाहते हैं, सटीक ENTRY लेना चाहते हैं, कम रिस्क वाला, तो आप इसके बेसिस पे ले सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए प्राइस क्या हुआ आपका, यहाँ पे नीचे आया, इसको ब्रेक किया, डाउन ट्रेंड बना है, लेकिन वापस से ऊपर गया, इसको रिटेस्ट करने के बजाय इसी को ब्रेक करके ऊपर निकल गया, तो हमारे कोई काम का नहीं रहा। अब यहाँ पे वापस से प्राइस को ब्रेक किया, इन द मीन टाइम एक ये लो बनाए और एक लो बनाए, दोनों लो को ज्वाइन करते हुए हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिए। अब ये ट्रेंड लाइन क्या कर रहा है, हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, और जैसे इसको ब्रेक किया, यहाँ पे जो हमारा 20 एसएमए है वो क्या काम कर रहा है, वो रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। तो हम कब ENTRY लेंगे, जब ये सपोर्ट लेवल को ब्रेक करेगा और आइदर हमें रिटेस्ट दिखना चाहिए, रिटेस्ट चाहे इस सपोर्ट लेवल को ले या फिर 20 एसएमए को रिटेस्ट करे, कहीं पे भी हमें रिटेस्ट दिखना चाहिए तभी हम यहाँ पे ENTRY लेंगे। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर दिया, अब इसको रेजिस्टेंस बना दिया, यानी अब 20 एसएमए भी रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है और ये लाइन भी रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। लेकिन हम यहाँ पे ENTRY पहली बार ब्रेक होने पे नहीं लेंगे, दोबारा अगर आता और इस रेजिस्टेंस लाइन को टच करके फिर नीचे जाता तो यहाँ पे हम ENTRY ले सकते थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, एक ही बार में नीचे चलता गया तो यहाँ पे हम ENTRY नहीं लेंगे। जो हमारा कंडीशंस है उस पर हम बने रहेंगे, चाहे हम कितना भी बड़ा प्रॉफिट मिस क्यों ना कर दे, क्योंकि आपको बहुत बड़े ट्रैप से बचाता है। तो यहाँ पे ऑल द वे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गया, यहाँ पे हमें रिटेस्ट दिखा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ENTRY लेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं एक और आपका सपोर्ट के रूप में फॉर्मेशन हुआ था जिसको ब्रेक करके रेजिस्टेंस लेवल बना दिया, और यहाँ पे निगेटिव पैटर्न भी हमें दिख रहा है, एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल दिख रहा है long tail at the top, जो कि हमें बता रहा है कि यहाँ पे क्या है, सेलर्स काफी हद तक स्ट्रॉन्ग है, यानी कैंडल की तरफ से भी हमें इंडिकेशंस मिल गया है। और उसके बाद जैसे इसके लो को ब्रेक करके नीचे जाएगा, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ ENTRY लेंगे। ये पॉइंट हमारा एसएल के रूप में काम करेगा और जब तक क्लोजिंग इसके ऊपर ना दे दे तब तक हम नहीं निकलेंगे। इसके आसपास क्लोजिंग दिया इसके ऊपर तो यहाँ पे हम पोजीशंस को एग्जिट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट थोड़ा सा कम मिला, लेकिन प्रॉफिट मिला है क्योंकि हमें ENTRY थोड़ा सा लेट मिल पाया है। तो इसी तरीके से हम क्या करेंगे, ट्रेंड को आइडेंटिफाई करेंगे बेस्ड ऑन 20 एसएमए, फिर यहाँ पे हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करेंगे और उसके बेसिस पे हम ENTRY लेंगे जब उसको रिटेस्ट करेगा तो।
तो इस तरीके से आप TRENDING MARKET को आइडेंटिफाई करके वहां से प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये छोटा सा कॉन्सेप्ट, सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। इस तरह के और वीडियोस के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे बनाते रहेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।